यूट्यूब के इस चैनल पर हम सभी अभ्यर्थियों का स्वागत करते हैं। सातवें चरण पर बिहार के शिक्षा मंत्री का बड़ा बयान, कैबिनेट बैठक से नियमावली का प्रस्ताव जल्द। सीटेट, बीटेट, एसटेट पास शिक्षक अभ्यर्थियों को नहीं देनी होगी कोई परीक्षा, पहले के नियम पर ही होगी बहाली। बिहार के शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर ने रविवार को मीडिया के समक्ष अपना इंटरव्यू दिया और स्पष्ट कर दिया कि जो भी शिक्षक अभ्यर्थी अनावश्यक चिंता कर रहे हैं बहाली को लेकर, वह किसी प्रकार की चिंता ना करें। नियमावली को जल्द कैबिनेट की बैठक से मंजूरी मिलने के पूरे आसार हैं। शिक्षकों की बहाली प्रक्रिया में पूर्व की भांति ही नियम रखे जाएंगे। कोई बड़ा बदलाव या किसी प्रकार की कोई परीक्षा नहीं कराई जाएगी। प्रोफेसर चंद्रशेखर ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि शिक्षक अभ्यर्थियों की बहाली करना सरकार की एक बड़ी जिम्मेदारी है। लाखों बहालियों में कुछ समय लग सकता है, अतः शिक्षक अभ्यर्थियों को व्यर्थ में चिंता नहीं करनी है। आज कैबिनेट की बैठक है और ऐसे में आसार लगाए जा रहे हैं कि नियमावली को जल्द मंजूरी मिलेगी और सातवें चरण की प्रक्रिया आगे बढ़ेगी। इस बार की नियुक्ति प्रक्रिया में ऑनलाइन आवेदन लिए जाएंगे। फर्जीवाड़े को रोकने के लिए केंद्रीकृत तरीके से बहाली प्रक्रिया होगी। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। आगे की अपडेट के लिए हमारे चैनल के माध्यम से जुड़े रहें। धन्यवाद।